नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का Target For IQ में। और आज हमारे साथ हैं Akanksha Pipil, जो उत्तर प्रदेश के अमरोहा जिले से हैं और हाल ही में उत्तर प्रदेश न्यायिक सेवा परीक्षा 2022 में इन्होंने 262 रैंक जो है हासिल की है। आकांक्षा जी, मैं Target For IQ की तरफ से आपको शुभकामनाएं देता हूं और कॉन्ग्रेचुलेट विश करता हूं कि आपने ये फर्स्ट अटैम्प्ट में जो जज बनने का सपना है वो साकार किया, सपना पूरा किया। Thank you so much sir, thank you so and much. Akanksha ji, ये बताइए कि रिजल्ट जिस दिन आया तो उस दिन आपके दिमाग में क्या था और जैसे रिजल्ट का पता चला तो फिर क्या एक्सप्रेशन थे आपके? सर, जिस दिन रिज़ल्ट आने वाला था तो पूरा दिन पूरा दिन बहुत डर था, डर का माहौल था क्योंकि ग्रुप्स में होने लगा था कि आज रिज़ल्ट आएगा, आज रिज़ल्ट आएगा। हाँ जी। तो एक्सपेक्टेड नहीं था रिज़ल्ट इतनी जल्दी, हम्म। लेकिन फिर भी ये था कि शायद तीन चार बजे आ गया था। हाँ जी, बच्चों ने बोला था कि साढ़े तीन के करीब आएगा, हाँ। बट जैसे ही थ्री फोर्टी हुआ तो मैंने सोचा अब क्या आएगा। हम्म। फिर फिर थोड़ा सा होप था, फिर लेकिन पाँच बजे पाँच बजे अ, मैंने सोच लिया अब नहीं आएगा, अब तो कमीशन बंद हो गया होगा। हाँ। फिर सर व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन था, चार मैसेजेस का, बार बार मैसेजेस खोलने में डर लग रहा था कि रिजल्ट ना हाँ। फाइनली रिजल्ट आ गया और लिखा था फाइनली रिजल्ट आउट। बस वहीं हार्ट बीट बढ़ गई अच्छा। और हाथ कांपने लगे रिजल्ट खोलते टाइम। अच्छा। खोला, घर पे कोई नहीं था, जहाँ पे मैं थी वहाँ पे कोई नहीं था उस टाइम, पापा तभी ड्यूटी से आए थे। मैं तुरंत उठ के गई, मैंने पापा मेरा रिजल्ट आ गया और क्वालिफाई हो गया। पापा बहुत रोए, करीबन दस मिनट तक वो मुझे गले लगा के रोते रहे। फिर मम्मी को बताया, मम्मी भी रोई, दीदी थी नहीं घर पे, हम्म। दीदी रास्ते में आ रही थी दिल्ली से। अच्छा। मैंने दीदी को बताया तो दीदी भी बस में रोने लगी। हम्म। <laughs> ये था सर, मतलब ये एक बहुत फैमिली के लिए एक्साइटमेंट बड़ा प्राउड का मोमेंट जी सर, होता है। बहुत प्राउड मोमेंट था। अच्छा, आप हमारे व्यूवर्स को बताइएगा कि आपकी जर्नी कैसे रही। आप पहले हमें एकेडमिक में बताइए कि आपकी शुरुआत कहाँ से हुई और कब से आपने फिर ये जज बनने का निर्णय लिया। Sir, I have done my schooling from Noble Public Senior Secondary School Gajraula. Hmm. Then I pursued my graduation from Siddhartha Law College Dehradun. Very good. And उसके बाद सर मैंने अपना ट्वेल्थ में ही डिसाइड कर लिया था एक्चुअली कि मुझे एलएलबी परस्यू करना है हम्म। एंड then मुझे जुडिशियल सर्विसेज के लिए जाना है। तो मतलब आपने जब ट्वेल्थ कर रहे थे तभी, मतलब हाँ कैसे, मतलब क्या, कैसे पता लगा कि हम judiciary में जा रहे हैं? किसी ने बताया या क्या, किस बात को सोच करके आपने? एक्चुअली सर जब छोटी थी तब पढ़ती थी कि गवर्नमेंट के तीन ऑर्गन होते हैं, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, judiciary. अच्छा। तो उसमें यह था कि सबसे जो रेपुटेड रेपुटेड है वो judiciary है। तब हम्म। थोड़ा सा रहता था कि judiciary जाना है। फिर ट्वेल्थ में साइंस स्ट्रीम से बिलोंग करती हूँ मैं, हम्म। तो मेरे मैथमेटिक्स में बहुत कम मार्क्स रहे थे और अच्छा। उससे मुझे डर लगता था मैथमेटिक मैथमेटिक्स से। तो हम्म। मैं अपना जो ग्रेजुएशन थी वो किसी टेक्निकल कोर्स नहीं करना चाहती थी मैं कोई भी।
तो उस टाइम पे मुझे एलएलबी था कि मुझे एलएलबी करना है हम्म। और judiciary क्रैक करने के लिए एलएलबी करना पड़ेगा। उस टाइम पे सर इतनी नॉलेज नहीं होती थी, हम्म। तब ये होता था कि पहले कोई ग्रेजुएशन कर लें फिर उसके बाद एलएलबी होगा। बट तभी मुझे पता चला कि फाइव इयर्स का भी कोई एलएलबी होता है और उसमें B L L B. हाँ बी एलएलबी होता है, हम्म। तो वो ट्वेल्थ के बाद हम कर सकते हैं। फिर मेरे पापा ने मुझे बताया कि क्लैट के थ्रू ऐसे ऐसे एंट्रेंस होता है। वो पापा ने मेरे खुद से फॉर्म भरा और मुझे बताया कि L L B L L B करने के लिए एंट्रेंस दीजिए हम्म। और उसके बाद आप judiciary की तैयारी कीजिएगा। मतलब तो ये मतलब आपका विजन क्लियर था कि विज़न क्लियर था सर। एडमिशन लेते ही एलएलबी के कि भाई मेरे जी, मुझे को judiciary निकालना है। judiciary के हाँ जी सर। वेरी गुड। तो फिर जैसे आपने एलएलबी की, जी। तो ये प्रिपरेशन आपने एलएलबी के दौरान ही स्टार्ट कर दी थी? ये इंटेंशन से आपका, हालांकि इंटेंशन तो आपका पहले था ही पूरा, जी। तो प्रिपरेशन फोकसली आपने कब से स्टार्ट करी और फिर जब ये फॉर्म आए तो फिर आपकी रणनीति क्या रही उस पर? एक्चुअली सर मैंने अपनी ग्रेजुएशन ट्वेंटी ट्वेंटी में कंप्लीट की थी। हम्म। उसके बाद मेरा मेन फोकस judiciary पे ही था। हम्म। अ, उसके बाद सर मैंने ऑनलाइन क्लासेस ली हम्म। और मैंने अपनी प्रिपरेशन शुरू कर दी थी। हम्म। और उसके बाद ये 2018 में वैकेंसी आई थी, उसके बाद हम्म। अभी आई है ये 2020 में, हम्म, 2022 में। जी। तो सर मेरे लिए ये मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट था। अच्छा, वेरी गुड। मतलब तो फर्स्ट अटेम्प्ट में ही कर दिया, हाँ जी सर। तो बहुत अच्छी बात है। और टेंथ दिसंबर को मुझे याद है नोटिफिकेशन आया था। हम्म। जैसे ही मैंने नोटिफिकेशन देखा था मैंने उसी दिन डिसाइड कर लिया था कि मैं अपनी फुल हम्म। फ्लैश तैयारी करूँगी। हम्म, अच्छा। और सर बस मैं टेंथ दिसंबर से इसके लिए फोकस्ड हो गई थी कम्प्लीटली। अच्छा, ये बताइए, चलिए ये तो बात आपकी हमारे एकेडमिक और इसकी होगी, जी। अब हमारे व्यूवर्स को आराम बारीकी से समझाइए कि यूपी judiciary है क्या, प्री में क्या होता है, कितने एग्जाम होते हैं, मेंस क्या है, मेंस में कितने होते हैं, और फिर हम interview सेशन पे चलेंगे। जी। तो पहले आप प्री का बताइए आराम से। देखिए प्री में दो पे, दो दो पेपर होते हैं। पेपर वन जीएस होता है, हम्म। पेपर टू लॉ होता है। हम्म। जीएस में अ, सारे ही सब्जेक्ट्स इंक्लूड होते हैं, Indian history, हम्म। Indian geography, हम्म। economy, हम्म। polity, हम्म। मतलब सब कुछ जो इन, इन, जो भी जीएस कवर होता है वर्ल्ड को छोड़ के, हाँ जी। बाकी इंटरनेशनल अफेयर्स ये सब चीज़ें हम्म। और करंट ये हम्म। सब पूछा जाता है। और इस बार हमारे सिलेबस में बहुत मॉडिफिकेशन हुआ तो हमारे जीएस के सिलेबस में नाइन माइनर एक्ट्स भी ऐड हुए थे, तो हमारे लिए वो भी बहुत बड़ा टास्क था उनको पढ़ना, हम्म। क्योंकि हमारे लिए वो बिल्कुल क्योंकि सिलेबस है, जी सिलेबस तो ऑलरेडी इतना बड़ा था, जी जी ऑलरेडी फिर और बढ़ गया। इतना बड़ा था और सडनली वो चेंज हुआ तो हमारे लिए बहुत बड़ा टास्क था, हम्म। क्योंकि हम एक्सपेक्टेशंस नहीं रख रहे थे वैकेंसी की इतनी जल्दी से, हम्म। आ, क्योंकि तब से हम यही सुन रहे थे कि अभी अब आएंगी अब आएंगी, तो नहीं आ, आ रही थी, तो हमने ये सोचा अभी भी नहीं आएंगी, हो सकता है नेक्स्ट ईयर आए। अच्छा, तो आ, फिर तो फिर आपका मतलब ये रणनीति कैसे स्टार्ट करा, मतलब जीएस पेपर को लेकर क्या रहा आपका? जी सर जीएस मैंने जो अपना मेजर पार्ट है जीएस का वो यूट्यूब से किया है। हम्म। जीएस के लिए मैंने कोई पर्टिकुलर कोई बुक नहीं पढ़ी है। घटना चक्र मैं कभी कभी पढ़ एमसीक्यू सॉल्व कर लेती थी, हम्म। बट मेजर फोकस मेरा जीएस के लिए हम्म।
यूट्यूब की वीडियो रहती थी। सर की वीडियो ने मेरी बहुत हेल्प की है। मैं टार कौन से सर की? आपकी अच्छा। आपकी Target For IQ की वीडियो ने मुझे बहुत हेल्प की है। सर लास्ट मोमेंट पे ऐसे एकदम जो पूछा जाता है एग्ज़ाम में वो वीडियो बनाई गई है और सर के क्विक रिवीजन वाली। जी क्विक रिवीजन वाली तो वो बहुत हेल्पफुल रही है पूरी जर्नी में। अच्छा, thank you. तो अब मतलब जीएस को लेकर थोड़ा और बताइए बच्चों को कि क्योंकि judiciary में खासकर अगर आकांक्षा हम देखें, जी। जैसे उत्तराखंड हो गया, यूपी हो गया या फिर आपका बिहार हो गया, जी। तो इसमें मुझे नहीं लगता कि बिना जीएस के आप judiciary को निकाल सकते हैं। जी। तो उसके लिए आप क्या सजेशन, सुझाव देंगे बच्चों को? देखिए जीएस का बहुत रोल बहुत बड़ा रोल है हमारे judiciary में, हमारे इस एग्ज़ाम में उत्तर प्रदेश में। हम्म। तो इसके लिए प्रिपरेशन कंटिन्यू रहनी चाहिए लॉ के साथ साथ। हम्म। तो वो आपको एक तो करंट पे अपना फोकस बिल्कुल। हमेशा रखना है, करंट को आपको पढ़ते ही रहना है, पढ़ते ही रहना है, क्योंकि हम्म। करंट का बहुत बहुत बड़ा रोल है। मेजर पार्ट जो जीएस में पूछा जाता है वो करंट पूछा जाता है। बिल्कुल। और मुझे जो सारी हेल्प मिली है वो यूट्यूब से ही मिली है, मैं एक बार फिर बताऊंगी। हम्म। तो मैंने अपनी फोकस यूट्यूब वीडियो पे ही रखा है, क्योंकि यूट्यूब पे अभी इतना मटेरियल अवेलेबल है कि हम्म। आप आप पूरी प्रिपरेशन भी वहाँ से कर सकते हैं। और बिल्कुल। एमसीक्यूज़ आपको करने ही करने हैं, ये तो। और एमसीक्यूज़ के लिए क्या सोर्स यूज़ किया आपने? मैंने एमसीक्यूज़ के लिए Target For IQ की टेस्ट टेस्ट सीरीज़ ली थी हम्म। और मैं उन्हीं को करती थी। मतलब वो बार बार वो नहीं करना। जी, बार बार मैं करती थी। पहले मैंने किया तो मेरे थोड़े कम मार्क्स आए, फिर मैंने उनको रिवाइज़ किया, फिर मैंने दोबारा किया। जब तक मेरे हंड्रेड से हंड्रेड में ऐसा नहीं हुआ कि मैं एट्टी फाइव और नाइन्टी के करीब नहीं पहुंच गई, मैं पढ़ती रही, अच्छा, बार बार वो। बार बार पढ़ती रही, बार बार सॉल्व करती तो उनसे रही। मतलब आपको काफ़ी ओवरऑल फ़ायदा हुआ। बहुत फ़ायदा हुआ सर। अच्छा, तो चलिए ये तो जीएस का हो गया आपका। जी। फिर हम लॉ पे चलते हैं। लॉ के लिए अ, मतलब जैसे प्री के प्री में आपकी क्या रणनीति रही? प्री के लिए जो मेजर फोकस होना चाहिए वो बेयर एक्ट हम्म। प्लस कोई भी एमसीक्यू की बुक आप जो भी आपको मार्केट में अवेलेबल हो आप वो यूज़ कर सकते हैं, पढ़ बिल्कुल। सकते हैं उनको। मैंने दो बुक्स पढ़ी हैं, एक परीक्षा मंथन की पूरी एक सब्जेक्ट, पूरे सारे सब्जेक्ट की एक कंसाइज फॉर्म में एक बुक आती है, हम्म। और एमसीक्यूज़ के लिए ही मैंने एक सिंगल्स के वॉल्यूम आते हैं हम्म। तो मैंने वो परचेज़ किया था और मैं उन्हीं उन्हीं से पढ़ती थी। बाकी उसके अलावा मैंने सर की टेस्ट सीरीज़ से ही वो एमसीक्यूज़ लगाए हैं। अच्छा, इनके साथ साथ मतलब आपने फिर टेस्ट सीरीज जी ली। जी। अच्छा, तो चलिए कोई एक कीवर्ड बताइए आकांक्षा, ताकि बहुत सारे बच्चों के कई कई अटैम्प्ट हो जाते हैं, आपने सुना भी होगा, जी। लेकिन यार उनका दुर्भाग्य से वो नहीं निकल पाता है, जी। प्रीलिम्स नहीं निकल पाता है, तो उन्हें क्या ट्रिक बताएंगे आप कि केवल ये काम कर लो भैया प्रीलिम्स निकल जाएगा? देखिए, पढ़ते सब हैं, लेकिन पढ़ना किस तरीके से है हम्म। ये बहुत मैटर करता है। बिल्कुल। बहुत
मटेरियल इतना ज़्यादा है कि आप कितना भी डेप्थ में चले जाएं आप उसको ख़त्म नहीं कर पाएंगे। हम्म। लेकिन एक स्ट्रैटेजी होती है प्री को क्वालिफाई करने के लिए। आप अपना मेन फोकस केवल बेयर एक्ट हम्म। और एमसीक्यू सॉल्व एमसीक्यू। करने में, हम्म। बाकी कोई भी आप जो भी चाहें आप टेस्ट सीरीज़ ले सकते हैं, उन्हें बार बार सॉल्व कीजिए, हम्म। आपका प्री ज़रूर निकल जाएगा। मतलब ये दो बातें आपको फॉलो करनी है, जी। बेयर एक्ट और MCQ MCQs, practice हाँ PYQs, हाँ जी। मतलब बार बार रिवीजन करें। जी, बार बार रिवीजन। अच्छा चलिए प्रीलिम्स हो गया, तो प्रीलिम्स होने के बाद फिर आपको लग गया था कि मेरा मेंस हो जाएगा? जी, आंसर की आई थी, मैंने चेक कर लिया था, हम्म। सब पता था, सब लोग बता रहे थे कट ऑफ इतना जाएगा इतना जाएगा, तब पता चल गया था कि हाँ हो मेंस हो जाएगा। जाएगा, मेंस तो फिर लिखना है। मेन जैसे आपका अ, मतलब मेंस के लिए हुआ, तो क्या मेंस के लिए जो प्रिपरेशन आपने की तो वो प्रीलिम्स के समय से ही कर दी थी स्टार्ट या आफ्टर प्रीलिम्स की? अ, सर अम, जो मेंस के लिए प्रिपरेशन है और प्रीलिम्स के लिए सर वो मोर और लेस, मतलब जैसे हम बेयर एक्ट पढ़ते हैं तो वो बहुत हेल्पफुल होता है मेंस के लिए। तो हम्म। बेयर एक्ट तो हम पढ़ते ही आ रहे थे प्री प्री के टाइम से, हम्म। लेकिन मेंस के लिए थोड़ा सा अलग हो जाता है, वो हमें फिर कॉन्सेप्चुअल पढ़ना पड़ता है। बिल्कुल। लेकिन ऐसा नहीं है कि प्री की प्रिपरेशन ने हेल्प नहीं की, हम्म। प्री की प्रिपरेशन ने बहुत हेल्प की, ठीक है। लेकिन मेंस के लिए थोड़ा कॉन्सेप्ट्स पढ़ने पड़ते हैं और तो सब्जेक्ट्स भी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं मेंस में। तो उसके लिए फिर आपने कैसे मैनेज किया और क्या आपका आपकी क्या स्ट्रेटेजी रही मेंस के लिए? मेंस के लिए पहला तो मेरा आंसर राइटिंग रहता था कि हम्म। मुझे आंसर राइटिंग करनी है, हम्म। तो मैं क्वेश्चंस ढूंढती थी, हम्म। क्वेश्चन लिखती थी और उनके लिए प्रॉपर एक आइडियल आंसर प्रिपेयर कर लेती थी। हम्म। उस आइडियल आंसर से ये होता था कि अगर चाहे टेन मार्क्स का क्वेश्चन आए, चाहे फाइव का आए, चाहे ट्वेंटी का आए, वो एक आंसर पूरे हम्म। टॉपिक को कवर कर लेता था। हम्म। तो मैं एक अपने आइडियल आंसर्स प्रिपेयर करके रखती थी। हम्म। उसके अलावा मैं अपना कंटिन्यूस रिवीजन रखती थी मेंस का थ्रू आउट। अच्छा, हाँ जी। मतलब मेंस के लिए आपका जो बेसिक था वो था आंसर राइटिंग प्रैक्टिस जी जी जी। और फिर बेयर एक्ट को ही थ्रू आउट करके आप उसका रिवीजन करना। जी सर। हम्म, तो ये तो आपने मेंस का बताया आपने। जी। अच्छा ये बताइए, ये जैसे मेंस में हम आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करते हैं, हम्म। क्या ये बहुत ज़रूरी है, करनी चाहिए, नहीं करनी? जी जी बिल्कुल करनी चाहिए और ये मेंस को क्रैक करने के लिए यही एक स्ट्रेटजी है कि आप आंसर आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करते रहें, हम्म। क्योंकि पढ़ने के लिए हम बहुत कुछ पढ़ लेते हैं, लेकिन जब हम इसको राइट डाउन करना होता है, हम कैसे उसको रिप्रेजेंट करेंगे अपने आंसर को, हम्म। ये आपको लिखने के बाद ही पता चलेगा। जब आप लिख के उसको दोबारा रिवाइज करेंगे आपको खुद पता चल जाता है कि हम कहाँ पे गलतियाँ कर रहे हैं। वेरी गुड। मतलब मेंस के लिए प्यारे साथियों आकांक्षा बता रही हैं कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी है answer writing practice and prelims के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है bare act and MCQ practice. तो अ, आकांक्षा, ये तो हमने प्री और मेंस को देखा। जी सर। अब सबसे बड़ा जो
चुनौतीपूर्ण रहता है और सबसे ज़्यादा डरावना खासकर ऐसी लड़कियों के लिए जी। जो कैमरा शाई है या फिर दूसरों से बात नहीं, interview. जी। तो एक आप इसके लिए पहले से मेंटली प्रिपेयर थी? बिल्कुल नहीं सर, ये मेरे लिए फ़र्स्ट टाइम था जो मैं ऐसे मतलब मैं बहुत हेजिटेट करती थी, मैं कभी स्पीच नहीं देना दे पाती थी, मतलब मुझे अ, सी, अ, मतलब हेजिटेट करती हूँ मैं, बोल नहीं पाती हूँ, तो मेरे लिए बहुत बड़ा टास्क था। हम्म। फ़र्स्ट ऑफ अगस्त को मेंस का रिज़ल्ट आया था, हम्म। थर्ड को interview शेड्यूल आ गया था। हम्म। उसमें यह था कि फ़र्स्ट डे फ़र्स्ट मीटिंग में ही मेरा interview था। हम्म। अब बहुत कम समय मिला था, उसमें हमें अपनी प्रिपरेशन भी करनी थी और हमें अपना अ, कप ये ड्रेस कोड के लिए भी कुछ तैयारी करनी थी। तो सर बहुत अ, बहुत हेक्टिक सा हो गया था। वो टेन डेज़ मिले थे जो उसमें हमें सब कुछ करना था अपने हम्म। अपने लिए, और उसमें interview की प्रिपरेशन भी करनी थी, डूज एंड डोंट्स पढ़ने थे, सब कुछ किया। हम्म। तो फर्स्ट टाइम था, मुझे कुछ नहीं पता था, कोई आइडिया नहीं था वहाँ रूम में क्या होगा क्या नहीं होगा। बहुत डर था कि वहाँ पे तो बहुत हम्म। रिस्पेक्टेबल ऑनर्ड लोग बैठे होंगे, तो मैं बहुत ज़्यादा ही तो फिर डरी हुई थी। उसको कैसे मैनेज किया आपने उसको और क्या एक्सपीरियंस रहा आपका? अ, उसको सर अ, लेकिन वो डर अ, सिर्फ तब तक रहता है जब तक हम interview रूम से बाहर रहते हैं। हम्म। जब एक बार हम interview रूम में एंटर कर जाते हैं, हम्म। वो हमें इतना कंफर्टेबल फील करा देते हैं, क्योंकि ये हमें लगता है कि हम बहुत डर रहे हैं, लेकिन वो पैनलिस्ट को अच्छे से पता होता है बच्चे कहाँ से आए हैं और कितना डर रहे हैं, तो वो हमें बहुत कंफर्टेबल फील कराते हैं। हम्म। मेरे बोर्ड ने जब मैंने एंट्री की तो उन्होंने सबसे पहले मुझसे ये पूछा हम्म। कि हमारे समाज में आज की आज के समय में सबसे ज़्यादा हम्म। केसेस कौन से हो रहे हैं? हम्म। तो मैंने बोला कि सर डोमेस्टिक वायलेंस। हम्म। बोले बिल्कुल सही, घरेलू हिंसा। मैंने कहा हाँ जी सर। तो बोले उन्होंने पूछा फिर मुझसे कि ऐसा क्यों हो रहा है, हम्म। इसके रीजंस क्या हैं हम्म। और इतने केसेस होते हैं, हम सबसे ज़्यादा केसेस यही होते हैं, हम क्या हम्म। करना चाहिए हमें इसके लिए। हम्म। फिर मैंने उनको बताया करीबन दस मिनट के आसपास सर यही टॉपिक चला डोमेस्टिक वायलेंस। हम्म। उन्होंने मुझसे पूछा आप जज बनेंगी तो आप इनको कैसे कम करेंगी हम्म। और क्या मतलब ओपिनियन बेस्ड जी क्वेश्चन। ओपिनियन बेस्ड, पहला क्वेश्चन ओपिनियन बेस्ड ही था। हम्म। फिर उसके बाद जो प्रोफेसर थे उन्होंने मुझसे क्वेश्चंस पूछे। हम्म। उन्होंने मुझसे क्या क्या क्वेश्चन पूछे? उन्होंने मुझसे पूछा लीगल सर्विस अथॉरिटीज़ एक्ट से क्वेश्चन पूछा, हम्म। बट वो मेरे सिलेबस में नहीं था तो मैंने पढ़ भी नहीं रखा था, तो मैं उसको आंसर नहीं कर पाई थी। हम्म। हम्म। अ, मतलब काफ़ी क्वेश्चंस वहाँ पे ऐसे थे कि जो नहीं मैं आंसर कर पाई थी। जुवेनाइल जस्टिस एक्ट से पूछा गया था मुझसे, हम्म। लोक अदालत से पूछा गया था, अच्छा। तो ये चीज़ें हमारे सिलेबस में थी नहीं और मैंने पढ़ी भी नहीं थी, हम्म। उन तो मुझे पे सॉरी बोलना पड़ा। सॉरी बोलना पड़ा। और उन्हीं क्वेश्चंस को लेके मुझे ऐसा लगता था मेरा interview क्लियर नहीं होगा। अच्छा। अपार्ट फ्रॉम this उन्होंने फिर मेरे सब्जेक्ट्स पे आए, उन्होंने uh, फिर दूसरे प्रोफेसर थे, उन्होंने मुझसे रिट्स पूछी, हम्म। पाँचों रिट्स पूछी, हम्म। आर्टिकल टू ट्वेंटी सिक्स और थर्टी टू में डिफरेंस पूछा, हम्म। किसकी पावर ज़्यादा है ये पूछा मुझसे। हम्म। और फिर मुझसे
प्रोफेशनल एथिक्स पे क्वेश्चन पूछा। हम्म। फिर और जो मेरे लास्ट बोर्ड मेंबर थे उन्होंने सीपीसी के क्वेश्चन पूछे, वो भी हम्म। सिचुएशन ओपिनियन बेस्ड पूछा। अच्छा। बस फिर थर्ट अराउंड थर्टी मिनट्स मेरा interview चला था। अच्छा। जी। अच्छा, चलिए ये तो interview की बात हो गई। अ, सफलता में स- सबसे ज़्यादा मतलब सपोर्ट आपका किसका रहा? मतलब किसे आप ये डेडिकेट करना चाहेंगी या फिर आप इस किसे सफलता का श्रेय देना चाहेंगे? सर मेरे पेरेंट्स को सबसे पहले, टीचर्स को हम्म। और मेरी दीदी का बहुत सपोर्ट रहा है। अच्छा। ये बीमार थी, हम्म। टाइफॉइड था इनको, लेकिन तब भी ये मेरे साथ मेरे एग्ज़ाम दिलाने जाती थी। अच्छा। मुझे पढ़ाने में सबसे ज़्यादा इनका सपोर्ट रहा था। हम्म। और तो मतलब आप सैलरी इन्हें देंगी आप? बिल्कुल सर। <laughs> चलिए ठीक है। तो आपकी अ, मतलब और मतलब इसमें रोल मॉडल अगर हम कहें, हालाँकि सफलता में किसी एक व्यक्ति का हाथ तो होता नहीं है, जी। ठीक है, फिर भी एक कोई ऐसा व्यक्ति जिस जिसके बारे में आप कहना चाहें कि मेरे बहुत सपोर्ट है, और फिर इस जर्नी में आपने क्या-क्या परेशानी आपकी आई उस पर थोड़ा और मुझे बताइए, मतलब अलोंग विद प्रिपरेशन आपने और क्या-क्या चीज़ें आपके सामने आई ये भी हमें बताइए। सर थ्रू आउट फैमिली का बहुत सपोर्ट रहा, हम्म। बट रोल मॉडल मेरे मम्मी पापा हैं मेरे लिए। उनको बिल्कुल। देख के मुझे प्रेरणा मिलती थी कि मुझे इनके लिए कुछ करना है। सही बात है। क्योंकि अ, मेरे मेंस के मेंस के प्रिपरेशन के दौरान मुझे मतलब मेरी मम्मी को कैंसर डायग्नोज्ड हुआ था, ओ। तो we were completely shattered at that time. हम्म। उसमें पढ़ाई मैं चाह के भी नहीं कर पा रही थी, मैं बुक खोल के भी बैठती थी हम्म। तो मेरा सारा ध्यान मम्मी के ऊपर रहता था। मतलब आपकी मम्मी को कैंसर के, कैंसर था तो वो तभी पता लगा आपको या कैसे? सर, पता हम हमको पहले भी था, हम्म। लेकिन हमें ये हो गया था कि ये ठीक हो जाएगा, बट इस टाइम अच्छा, वो मतलब हमने फर्स्ट स्टेज पे ही होगा। हाँ जी हाँ जी, हाँ। वो उस टाइम पे मेडिसिन्स वगैरह ली थी, हम्म। लेकिन इस टाइम जब इस इस जब आपका मेंस था। हाँ जी, उससे पहले वन अच्छा। ईयर बिफोर पता चला था हमको, अच्छा। लेकिन वो था कि मेडिसिन ले रही हैं ठीक हो गया है, हम्म। लेकिन अभी ये मेंस के टाइम पे वो दोबारा हुआ, हम्म। प्रॉब्लम हुई और इस बार ये पता चला कि ऑपरेट होंगी, हम्म। ऑपरेशन होगा उनका। हम्म। तो इस मतलब क्योंकि कैंसर जैसी घातक बीमारी में तो मेंटलिटी बिल्कुल मतलब अ, पूरा माइंड ही डिस्टर्ब हो जाता है, पूरी फैमिली खाना पीना बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस हो जाता है। जी। फिर ऐसी स्थिति में आपने प्रिपरेशन को कैसे कंटिन्यू करा? मतलब ये तो बड़ा शॉकिंग लग रहा है मुझे। यही सर, यही मैं सभी को बताना चाहूँगी हम्म। कि ऐसे ऐसे सर्कमस्टांसेस आते हैं कि हम कभी कभी बहुत ज़्यादा टूट जाते हैं, हम्म। तो उस सिचुएशन में कभी गिव अप नहीं करना। हाँ। अगर हम कर सकते हैं तो हमें भले ही क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा एक दो दिन दो तीन घंटे पढ़ लेंगे, नहीं हम्म। दस घंटे नहीं पढ़ पाएँगे, हम्म। बट वो दो तीन घंटे पढ़ना है। हम्म। कभी ये नहीं सोचना कि हमसे नहीं हो पाएगा, क्योंकि ये प्रॉब्लम्स
ये चलती रहेंगी ज़िंदगी भर, कभी कुछ कभी कुछ। फैमिली इश्यूज़ हो जाते हैं, हेल्थ इश्यूज़ खुद को भी हो जाते हैं, हम्म। बट इनके चलते अपना ड्रीम को साइड नहीं रखना है, गिव अप नहीं करना है कभी भी। आ, प्यारे साथियों, मैं पिछले पाँच छः सालों से काफ़ी interview रिकॉर्ड किए हैं हम लोगों ने ऑफिस में, काफ़ी बच्चे Target For IQ से निकले हैं और हमारे दोस्त भी हैं, लेकिन इस तरह के एक दो ही एग्जाम्पल हमें मिले हैं। हालांकि ऐसा कोई घर नहीं है जिसमें बीमारियां, दुख दर्द, गरीबी, बेचारी, लाचारी ना हो, लेकिन आकांक्षा जी से हमें प्रेरणा लेनी चाहिए कि उनकी माता जी को कैंसर है और उसके बावजूद प्री मेंस और interview निकालने के बाद फर्स्ट अटैम्प्ट में इन्होंने एग्ज़ाम को क्वालिफाई किया और फाइनली सिलेक्शन लिया है। ठीक है, तो अच्छा आकांक्षा जी, इसके लिए मैं I proud of you. मुझे बहुत अच्छा Thank you sir. लगा कि आप डेफिनेट और डिज़र्व करती हैं आप। अगर कोई व्यक्ति ऐसी सिचुएशन को हैंडल कर रहा है तो डेफिनेटली वो न्याय करेगा ही बहुत अच्छे तरीके से। अच्छा आकांक्षा, ये बताइए कि आपने इस सिचुएशन को हैंडल किया तो माता जी का क्या रिएक्शन था, मतलब आफ्टर your selection? Mummy तो बहुत ज़्यादा खुश थी, बहुत देर तक तो वो बोल भी नहीं पाई थी, उनके पास कॉल्स आ रहे थे। मैंने मम्मी बात कीजिए, हम्म। कह रही मुझसे नहीं हो पाएगा अभी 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 उस जोन में थी कि वो बहुत ज़्यादा खुश थी। हम्म, हम्म। तो मम्मी का बहुत सपोर्ट रहा है। मम्मी बार बार यही बोलती थी कि पढ़ ले बेटा, तूने प्री में बहुत मेहनत की है, थोड़ी सा थोड़ा सा पढ़ ले हम्म। बेटा, पढ़ ले मेरे लिए पढ़ ले। तो उनका बहुत हम्म। सपोर्ट रहता था, तो उनको देख के मुझे लगता था कि हाँ मुझे मम्मी के लिए कुछ करना है अपनी। Very good. अच्छा चलिए, ये तो बात हो गई हमारी आपकी फैमिली और पर्सनल स्ट्रगल की। ये बताइए, बहुत सारे बच्चों का क्वेश्चन ये रहता है कि कितने घंटे पढ़ाई करनी चाहिए, तो मतलब आप क्या पढ़ाई को घंटे में मेजर करेंगी क्या, इस पे क्या सुझाव है आपका? बिल्कुल नहीं, घंटे मैटर नहीं करते हैं। हम्म। अगर आप अपनी कैपेसिटी देखिए, कोई चीज़ आप एक घंटे में पढ़ पा रहे हैं तो वो ज़्यादा बेटर है उसे घसीटने से कि हम दस घंटे दस घंटे पढ़ेंगे। हम्म। आवर्स मैटर नहीं करते हैं। हम्म। आप अगर पूरे पूरे दिन में दो घंटे भी पढ़ेंगे लेकिन प्रोडक्टिव पढ़ रहे हैं तो हम्म। वो वो काम करेगा। दस हम्म। घंटे अननेसेसरी चीज़ें पढ़ रहे हैं वो बिल्कुल नहीं काम करेगा। आपको एक प्रॉपर स्ट्रेटजी से पढ़ना है, हम्म। क्या पढ़ना है, लिमिटेड पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, ये हम्म। आपको डिसाइड करना पड़ेगा। हम्म। क्योंकि पढ़ने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं लेकिन अच्छा, हम सब कुछ नहीं पढ़ सकते हैं। वेरी गुड। अच्छा, आप उन लोगों को क्या मैसेज देंगे, खासकर एज ए वुमेन, कि जो अपने पेरेंट्स की वजह से, या फिर उन पेरेंट्स को क्या मैसेज देंगे जिनके बच्चे या वो नहीं पढ़ा पाते हैं, खासकर लड़कियां दूर दराज, या फिर फाइनेंशियली स्थिति भी हो सकती है, जी। उन्हें आप क्या एक आंसर करेंगे? देखिए, फाइनेंशियल प्रॉब्लम बहुत आती हैं हम्म। और जो बड़ी बड़ी कोचिंग्स हैं वो हम्म। बच्चे अफोर्ड नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनकी फ़ीस इतनी ज़्यादा हाई होती है, नहीं अफोर्ड कर पाते हैं। हम्म। और बहुत बच्चे ऐसे होते हैं जो अपने फाइनेंशियली बैकग्राउंड की वजह से नहीं आगे बढ़ पाते हैं, बट बिल्कुल। वो डिज़र्विंग होते हैं। हम्म। तो ऐसे बहुत मतलब ऐसे समय में चीज़ें बहुत बैलेंस करके चलनी पड़ती हैं। हम्म। Sir target for IQ sir Satyendra sir बहुत कम फीस में
बहुत अच्छा कोर्स दे, दे रहे हैं, आप उनसे हेल्प लीजिए अगर आपकी फाइनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं है तो। फिर उन पेरेंट्स को क्या मैसेज देंगे, खासकर जो लड़कियों को रोक लेते हैं, लड़कों को, कि नहीं भैया अब ग्रेजुएशन हो गई, अब शादी कर दो इसकी? देखिए, मेरी उन पेरेंट्स से बस यही एक रिक्वेस्ट है कि लड़की को घर ना बिठाएं। हम्म। लड़कियां बहुत कैपेबल होती हैं, अगर हम्म। आप उन्हें सिर्फ शादी तक सीमित ना रखें, हम्म। आप अपने लड़कियों को लड़कों के बराबर समझें और जितना आप लड़कों के लिए करते हैं पढ़ाने के लिए उतना ही लड़कियों के लिए भी कीजिए। हम्म। क्योंकि हमारी ये थ्री हंड्रेड थ्री वैकेंसी थी, इसमें मोर देन फिफ्टी परसेंट हम्म। लड़कियों ने लड़, लड़कियां क्वालिफाई हुई हैं। वो वन सिक्सटी फाइव तो लड़कियों का कब्जा है, हाँ जी। फिर आने वाली दो तीन वैकेंसी में तो लड़के बंदी हो जाएंगे वरना। जी जी जी। तो <laughs> चलिए, तो ये आकांक्षा आपने काफ़ी कुछ हमें बताया, मुझे उम्मीद है प्यारे साथियों। आकांक्षा जी कोई एनी मैसेज, कोई सुझाव आप लास्ट में कोई ऐसे कीवर्ड बताना चाहें कि इनको ध्यान में रखते अपने प्रिपरेशन कर सकते हैं, कोई आपका मैसेज? देखिए, एक तो अपना एम गोल अपना एक क्लियर रखिए, जी। उस गोल पे ही वर्क करते रहिए। ये नहीं कि अगर मुझसे चार महीने में नहीं हो पा रहा तो मैं क्विट कर दूं, मैं स्विच कर जाऊं किसी और चीज़ पे, हम्म। ऐसा नहीं करना है। अपना एक फोकस्ड रहना है, हम्म। उसी पे अपना पढ़ाई करते रहना है। हम्म। चीज़ें बहुत ख़राब होंगी कभी-कभी, लेकिन गिव अप नहीं करना है कभी-कभी। हम्म। हम आ, कभी भी गिव अप नहीं करना है और हमेशा अपना एक डेडिकेशन, डेडिकेट रहना ही है। हम्म। Consistency plus your hard work plus your luck, हम्म। ये तीनों चीज़ें जब आपके फेवर में होंगी हम्म। आप हंड्रेड परसेंट सक्सेस होंगे। मतलब कोई फिर तो रोक ही नहीं सकता। जी सर। हाँ, तो एंड फाइनली आप और ये बता सकते हैं कुछ और आपको कुछ आ, कैसा रहा आपका अब तक की जर्नी, Target For IQ का क्या रोल रहा, ये भी आप बता सकते हैं। आ, सर जर्नी बहुत अच्छी रही। एट एट मंथ की जर्नी में मैंने बहुत कुछ सीखा। जी। सर की मुझे बहुत हेल्प मिली, सर की टेस्ट सीरीज से बहुत बहुत ज़्यादा हेल्प मिली। पढ़ जी, thank you. पढ़ती तो मैं बहुत कुछ थी, लेकिन उसे प्रैक्टिकली कैसे अप्लाई करना है ये सर की टेस्ट सीरीज से मुझे पता चला, मैं कहाँ पे स्टैंड करती हूँ। हाँ, thank you so much Akanksha. आप आकांक्षा जी हमारे ऑफिस में मिलने आई थी मिठाई देने, तो मेरे को पर्सनली बहुत अच्छा लगा एंड मैं इनके भविष्य के लिए और शुभकामनाएं करता हूँ। डेफिनेटली ये फर्स्ट टाइम था इनका, तो डेफिनेटली हाई कोर्ट जाने वाली हैं, मतलब हाई कोर्ट तक पहुँच ही जाएंगे ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। प्यारे साथियों, इस interview सेशन को यहीं पे समाप्त करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आपको आकांक्षा जी की, इनकी माता जी की जो एक बीमारी की वजह से वो अभी भी काफ़ी परेशान हैं और उस फेस को कैसे झेला, ये आप लोगों के लिए एक इंस्पिरेशन होगा और डेफिनेटली आप इस पर अमल करेंगे। यदि आपका फिर भी कोई क्वेश्चन है, कुछ आपको बात पूछनी है, तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में हमसे क्वेश्चन कर सकते हैं। हम आकांक्षा जी से बात करके उसका हम लोग आपको रिप्लाई करा देंगे। मिलते हैं किसी फिर नए सक्सेस स्टोरी में, तब तक आप अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद। Thank you.